तो यार अगर आप engineering student हो और अगर आपको कोई laptop search अड़ कर रहे हो जिस पर आपने कोई हैवी software यूज़ करना प्लस अगर आपने photo editing करने है video editing करने है gaming करना चाहते हो नॉमनी setting पर मैं सभी के लिए आपको laptop बताऊंगा जो कि आपको 40,000 के button में देखने को मिलेंगे तो start करते हैं सबसे पहले बात करते है number 5 की तो यार सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहते हूँ अगर मैं आपको processor जो आपको i3 भी बताऊंगा न वो 10th generation के साथ जा 11th generation के साथ देखने को मिलेगा सबी laptop में आपको SSD देखने को मिलेगी 8GB RAM जो है वो minimum आपको देखने को मिलेगी मिलेगी प्लस आपको integrated graphic card मिलेगा एंड कई laptop में ऐसे भी बताऊंगा जिसमें आपको 2GB graphic card भी minimum देखने को मिल जाता तो वीडियो के साथ बने देखना, skip on मत करना, बात करता है number 5 की, number 5 पर यार मैंने रखा MI notebook 14 को, अगर इस laptop की बात करूं सबसे पहले, 2020 में बहुत लोग ने इसको पसंद किया बट मैं इसके minus point की भी आपसे बात कर लेता हूँ, minus point की बात करूं, आपको 8GB RAM तो मिल जाते है लेकिन इसको upgrade करने का option नहीं मिलता, जो कि सच में एक minus point आ जाता है तो डिस्प्ले की बातों को 14-inch Full HD प्लस डिस्प्ले मिल जाती, जो कि एंटीक लिए डिस्प्ले है, पर सासर की बातों को i5 10th generation के साथ मिलता है बैंटरी की बातों को 10 hours का बैंटरी बैकप परवाइड कर देता है, प्लस आपको 65 वोड का far charger देखने को मिल जाता है प्राइस की बात करूं, आपको 41,000 के बडर में MI notebook fording देखने को मिल जाएगा तो यहर मिल स्पेसिफिकेशन तो मैंने आपको बता दिये MI notebook fording के, अभी मैं आपको यह भी बता देता हूँ, इसको number 5 पर रखने का सिर्फ यह रीजन है कि आपको 8GB RAM जो upgrade करने का option नहीं मिलता है, जो कि सच में एक minus point आ जाता है तो भी अगर आपने जाना MI notebook fording के और आप जाता है, वैसे laptop देखा जाता है, पूरा loaded मिल जाता है, अगर आपको student हो अगर आप office वर के लिए चाहिए, अगर आपने video acting करने है, 1080p पर अगर आपने gaming करने है, अगर आप like coding करते हो, programming करते हो, engineering student हो, अगर आपने like कोई भी heavy software भ अगर आपको इतना battery backup नहीं मिलता, अभी आगे बात करते है, number 4 की, number 4 की बात करूँ, number 4 पर यार मैंने रखी है, HP fording को, अगर इस laptop की बात करूँ, सबसे पहले यार मैं बात करता हूँ, कई बंदे मुझे मैसी करते हैं, मुझे HP का laptop चाहिए, मुझे Dell का ही laptop चाहिए, अगर आप भी उनमें से आते हो, आप जा सकते हो, HP fording की, और अगर इसके specification की बात करूँ, laptop बहुत अगड़ा, ये दो colors में देखनी को मिलता है, लेकिन black color में मुझे ज़्यादा सूट करता है, अगर आप ने जाना है, तो black color आप भी try कर ले ना, आपको पसंद आने वाला है, ठी इसमें आपको i3 मिलेगा, 10th generation के साथ भी मिल जागा, 11th generation के साथ भी मिल जागा, मैं आपको कहना जाता हूँ, अगर आप 41,000 या 42,000 पे कर सकते हो, आपको i3 11th generation के साथ मिल जागा, लोग जो की latest processor है, बहुत अगड़ा processor, अगर आपने कोई heavy software यूज करना आप कर सकते हो, आ 16 refresh rate के साथ आते है, processor की बातों को i3 10th generation के साथ भी मिल जागा, आपको 11th generation के साथ भी मिल जागा, storage की बात करूँ, आपको 8GB RAM मिल जाती, प्लस upgrade आप कर सकते हो, 16GB तक प्लस आपको 256GB SSD देखने को मिल जाकते है, ग्राफिक कार की बात करूँ, आपको integrated graphic card मिल जाते है, उप्र 14 देखने को मिल जागा, तो your main specification मैंने आपको बताती है, HP 14, इसमें आपको i3 देखने को मिल जागा, 10th generation के साथ भी मिल जागा, 11th generation के साथ भी मिल जागा, अगर आप 11th generation के आपके लिए best deal हो सकते है, मैंने link provide किया हूँ, अगर आप HP का ही laptop लेना जाते हो, आपके लिए perfect deal ह हो सकते है, HP 14, अभी आगे बात करते है, number 3 की, number 3 की बात करो, लेकिन number 3 की बात करने से पहले, मैं आपको कहा देना जाता हूँ, फिर से repeat कर देना जाता हूँ, बई मैं जो भी आपको laptop बता रहा हूँ, for students के लिए अगर आप engineering करते हो, उसके बाद coding करते हो, programming करते हो, photo acting करते आपने कर लेना है, जो कि आपके लिए best deal हो जागी, because आपको ग्राफिकर इतना तगरा नहीं मिलता, आपको इंटीग्रेटर ग्राफिकर मिलता है, अगर डेडिकेटर ग्राफिकर 2GB मिल जाता है, तो आपको RAM करने को कहता ही ना, ठीक है, तो आप RAM को expandable कर लेना, तानकि आपको 37,000 के budget में मिल जाता है, प्लस आपको इसके साथ यार, जो है laptop bag देखने को मिल जाता है, तो अगर आपने laptop को कहीं carry करना है, आप वो carry कर सकते हो, प्लस मैं आपको बता नहीं चाहते हो, इस bag की price में 2,000 देखने को मिलता है, तो यार, इस laptop का price हो जाता है, 35,000, प्लस अगर आप SBI चाए, HPFC कार यूज़ कर लेगा, आपको 5% या 10% आफ भी देखने को मिल जाता है, अगर आप उसको यूज़ कर लोगे, आपको 5,000 और भी less हो जाता है, तो इस laptop का price आपको 30,000, मतलब 30,000 के budget में, आपको ये laptop देखने को मिल जाता है, laptop बहुत जादा आपको description box में देखने को मिल जागा, अभी बात करते हैं, display की तो 15.16 आपको full HD plus display मिल जाते है, जो की 16 refresh rate के साथ आते है, processor की बात करूँ, आपको i3 10th generation के साथ में मिल जागा, 11th generation के साथ में मिल जागा, अगर आप 11th generation लोगे, उसका price आपको 40,000 के budget में मिल जाना, उसका price आ आपको integrated graphic card मिल जाता है, प्रेडी system की बातों को window 10 मिल जाते है, प्लस आपको MS office मिल जागा, 2019 version, battery की बात करूँ, आपको 7 hours का battery backup परवाइड कर देता, price की बात करूँ, इसका price मैंने आपको पहले भी बता दिया, 35,000 के budget में, आपको 10th generation मिल जागा, and 45,000 के budget में, आपको 11th generation क साथ Lenovo IdeaPad Slim 3i देखनी को मिल जाएगा, तो यहर में स्पेसिफिकेशन मैंने आपको laptop के बता दिया, laptop पूरा तगड़ा, अगर आपने इस क्या हो जाना है, आप नोर भी smoothly जा सकते हो, अभी आपी बात करते है, number 2 की, number 2 की बात करो, number 2 पर यार मैंने डखिया, Asus Vivabook Ultra 15 को, आपको slim and stylish design देखनी को मिल जाते है, इसके color वगरा बहुत भी आ रहे आते हैं, भी अगर आपको slim and stylish design चाहिए, आपके लिए ये laptop perfect deal हो सकता है, तो इसके main specification की बात कर लेते हैं, display की बात करूँ, आपको 15.6 inch full HD plus display मिल जाती है, जो की 16 refresh rate के साथ आती है, पर processor की बातों को i3 11 generation के साथ मिलेगा storage की बात करूँ, आपको 8GB RAM मिल जागी, upper grade आप 16GB तक कर सकते हो, प्लस आपको 256GB SSD देखने को मिल जाते है, graphic card की बात करूँ, आपको integrated graphic card मिल जाते है, प्रेडिस 16 की बात करूँ, आपको Windows 10 देखने को मिल जाते है, प्लस आपको MS Office भी मिल जागा 2019 वर्स और battery की बात करूँ, आपको 6-7 hours का battery backup प्रवाइड कर देता है, प्राइस की बात करूँ, आपको 42,000 के budget में, असूस VivoBook Ultra 15 देखने को मिल जाती है, तो यार, main specification में आपको बता दिया, असूस VivoBook Ultra 15 के भी, इसके specification पूरे तगड़े आपको आई 311 इंजमनेशन के साथ मिल जाता जो की latest processor, उसके अपर तो कोई भी नहीं देखने को मिलता है, इसके price range की बात को 41,000 के budget में मिल जागा, बट यार, आपको stylish design में मिल जाता है, slim and stylish design है, अगर आपको वो चीज़ मैटर करती है, आप इसके और जा सकते हो, प्लस अगर आपने लाइक पढ़ते हो, पढ़ते हो, कुछ भी करते हो, कोई heavy software यूज करना है, आप normally easily कर सकोगे, बस आप जो RAM इसको upgrade कर लेना, आप आगी बात करते है, number one की, number one की बात करने से पहले में आपको कह देना जाता हूँ भी, अगर आपका budget 45,000 तक हो जाता है, आप इस laptop के अचल जाना, अगर आप मतलब 40,000 ही pay कर सक बात करते हैं, अब ही बात करते हैं, लाइक इस तर इस पायर 5 की तो display की बात करूँ, आपको 14 इंच फॉल स्टी पर दिस्प्ले मिल जाते है, जो की IPS पैनल डेस्प्ले, प्रसेसर की बातों को i5 10th generation के साथ मिलता है, storage की बातों को 8GB RAM मिल जाते है, expandable आप कर सकते हो, प्लस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाते है, ग्राफिक कार की बातों को NVIDIA G4 MX350 देखने को मिल जाते है, जो की 2GB ग्राफिक कार है, उप्रेटिन सिस्टिम की बातों को Windows 10 मिल जाते है, बैंटरी की बातों को 8 hours का बैंटरी लाइब परवाइड कर दे, प्राइस की बातों को 45,000 के ब पर Video acting करनी है, Gaming करना जाते हो, जगर आपने कोई भी camera working करना है, programming करते है, video acting करनी है, एacam अब ज्यूमिन चुदम तर लिए best deal हो सकते है, यहार अभी मैंने, ड़ेट में मिल बनेखने को मिल जाते है, जो की बहुत ज़यादा नहींा नहीं है, कोई पर Radiology के में आपको नहीं कई को मेंल जायंगे तो चाबूड करना तो ऐसे लिए अगर आपको था सिर्गे साथ्वाइगे घचיר करेंगे है अ